Aaj ka Raaj में हम आपको दिखाते हैं कश्मीर का बिहारी सुल्तान।
कश्मीर का बिहार कनेक्शन, बिहार के दिल में बसता है कश्मीर। बिहार की सरजमी में दफन है कश्मीर का सुल्तान। कश्मीर पर अकबर के राज का राज, चक वंश के अंतिम शासक को क्यों मिला देश निकाला? बिहार में किसने बसाया था kashmiri chak? habba khatoon और Yousuf Shah Chak की प्रेम कहानी। बिहार की मिट्टी में महक रहा कश्मीर का केसर। Yousuf Shah Chak की अनसुनी दास्तान, कश्मीर का बिहारी सुल्तान।
तो Aaj ka Raaj में आज बात होगी कश्मीर के बिहार कनेक्शन की। क्या आप जानते हैं aazad kashmir का अंतिम सुल्तान एक बिहारी था? चौंकिए मत, सुल्तान Yousuf Shah Chak जन्म से बिहारी भले ही ना हो, लेकिन अपनी जिंदगी का बड़ा वक्त उन्होंने बिहार में गुजारा और मरने के बाद भी इस सुल्तान को बिहार की मिट्टी में ही सुपुर्द खाक किया गया। एक ऐसा राजा जिसके दिल में कश्मीर था और आत्मा में बसता था बिहार। देखिए कश्मीर का बिहारी सुल्तान।
aazad kashmir का अंतिम सुल्तान कर रहा है बिहार की जमीन पर आराम, जिसने बिहार में बसाया था मिनी कश्मीर। आज भी आपको मिल जाएंगे नालंदा में कश्मीरी रियासत के कई प्रमाण। kashmiri chak का नाम कश्मीर से क्यों जुड़ा है? sheikh abdullah तो कश्मीर के शासक थे, उनके नाम पर यहां गांव का नाम क्यों पड़ा है? ऐसे कई सवाल थे हमारे मन में। हमसे कहा गया कि बिहार की जमीन से निकलेंगे अकबर और कश्मीर तक के अटूट सूत्र, और इन्हीं कनेक्शंस को तलाशने News चौबीस की टीम निकल पड़ी नालंदा जिले के kashmiri chak के लिए। aazad kashmir के अंतिम सुल्तान के बिहार कनेक्शन के रास्ते हम पर्दा उठाने जा रहे थे। हमारी मंजिल आंखों के सामने थी।
बिहार के दिल में भी एक कश्मीर बसता है, वो कश्मीर जहां aazad kashmir के अंतिम सुल्तान ने अपनी आखिरी सांसें ली थी। आज भी इस इलाके में उस सुल्तान से जुड़ी यादें जर्रे जर्रे में फैली हुई हैं। इतिहास के पन्नों में वह सुल्तान स्वर्णिम अक्षरों में दर्ज है, लेकिन इस धरातल पर आज सुल्तान से जुड़ी यादें धीरे धीरे ज़मींदोज हो रही हैं। लेकिन सुल्तान से जुड़ी यादों को लेकर आज भी बखूबी इस इलाके का चप्पा चप्पा उनके सुल्तान की यादों को बयां कर रहा है।
हमारे सामने थी कुछ कब्र। ये थी कश्मीर के सुल्तान Yousuf Shah Chak की कब्र। उनके बगल में उनके बेटे की कब्र और साथ ही उनकी पत्नी habba khatoon की कब्र भी नजर आ रही थी। लेकिन कश्मीर के शासकों के पूरे परिवार की कब्र बिहार में क्यों थी? इस जगह से कश्मीर के सुल्तान का क्या रिश्ता है? ऐसे बहुत से रास्ते पर्दा उठाने के लिए हम आपको लेकर चलते हैं चार सौ तैंतीस साल पीछे। जी हां, चलते हैं पंद्रह सौ छियासी ईस्वी में कश्मीर की वादियों में। ये मुगलों के कश्मीर पहुंचने से भी पहले की बात है। तब कश्मीर एक खुद मुख्तार रियासत हुआ करती थी। बेहद वैभवशाली साम्राज्य, जहां कला, संगीत, शिक्षा सबकी आजादी थी। ये साल था पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी का। इस राजवंश के शासक थे Yousuf Shah Chak. वो aazad kashmir के आखिरी शासक थे। Yousuf Shah Chak चक वंश के बेहद प्रतिभाशाली शासक थे। Yousuf Shah Chak की पत्नी habba khatoon थी। वो बेहद खूबसूरत और ज़हीन मलिका मानी जाती थी। habba khatoon बेहद पढ़ी लिखी थी और उस दौर की मशहूर शायरा भी थी।
Yousuf Shah Chak के राज में सभी धर्मों का पूरा सम्मान था। कश्मीर में चक वंश की रियासत फल फूल रही थी। बाबर से लेकर हुमायूं तक हिंदुस्तान पर हमले कर चुके थे, लेकिन कश्मीर अब भी धरती की जन्नत बना हुआ था। कश्मीर में चक वंश का शासन था तो दिल्ली पर अकबर की हुकूमत चल रही थी। कश्मीर अकबर की नजरों का कांटा बना हुआ था। अकबर ने दो बार कश्मीर पर हमला किया, लेकिन भौगोलिक हालातों के कारण अकबर की सेना वहां ज्यादा नहीं टिक पाई और चक वंश का शासन चलता रहा। कश्मीर में चक वंश का शासन था जो मुगलों से बिल्कुल अलग थे। aazad kashmir के अपने तौर तरीके थे, अपना झंडा था, अपना रुपया था। अकबर कश्मीर को हर हाल में जीतना चाहता था। वो कश्मीर पर मुगल का झंडा देखना चाहता था। लेकिन अड़चन ये थी कि कश्मीर में चक वंश के शासक मजबूती के साथ शासन कर रहे थे। दो बार युद्ध के बाद भी कोशिशें नाकाम रहीं। तब पंद्रह सौ छियासी में अकबर ने कश्मीर पर बड़ा हमला करने की योजना बनाई। अकबर ने अपने एक लाख सैनिकों के साथ हमला करने की तैयारी शुरू कर दी थी। इस बात की भनक उस समय के कश्मीर के शासक Yousuf Shah Chak को लगी। Yousuf Shah Chak काफी पढ़े लिखे और ज्ञानी शासक माने जाते थे। ऐसे में उन्होंने खून खराबे से बचने के लिए अकबर के हमले की बात सुनी तो खुद ही अकबर से मिलने उनकी राजधानी आगरा चले आए संधि करने। यूसुफ शाह बिना किसी सैन्य तैयारी के साथ आगरा में अकबर से मिलने पहुंचे थे, लेकिन अकबर ने उन्हें वहां पर गिरफ्तार कर लिया और उन्हें बंगाल प्रांत के सेनापति मान सिंह को सौंप दिया गया। इसके बाद कश्मीर पर मुगलों ने कब्जा कर लिया और Yousuf Shah Chak को बंदी बनाकर आज के इस वैश्विक गांव में अकबर की सेनापति मान सिंह ले आए।
इस वक्त हम हैं kashmir chak में, जम्मू और कश्मीर में नहीं बल्कि बिहार के एक गांव में। बिहार की राजधानी पटना से करीब अस्सी किलोमीटर दूर nalanda जिले के इस्लामपुर का इस गांव यानी kashmir chak को बसाया था कश्मीर के अंतिम सुल्तान Yousuf Shah Chak ने। Yousuf Shah Chak चाक वंश के राजा थे और उन्होंने कश्मीर पर कई वर्षों तक राज किया था, लेकिन उन्होंने अपना निर्वासित जीवन इसी गांव में बिताया था और यह kashmir chak बसाया हुआ भी Yousuf Shah Chak का भी है। आज भी इस गांव में उनसे जुड़ी कई यादें हैं।
मतलब पंद्रह सौ अठहत्तर से कश्मीर पर शासन करने वाले Yousuf Shah Chak पंद्रह सौ छियासी में अकबर के बंदी बन चुके थे।
इसके बाद उन्होंने दो साल पास ही के मिट्टी के जेल में कैदी की तरह गुजारे। कैद में भी Yousuf Shah Chak के दिल में कश्मीर बसता था। वो दिन रात अपनी पत्नी habba khatoon और अपने कश्मीर को याद करते थे। तब तक अकबर का शासन और मजबूत हो चला था, बचने की कोई गुंजाइश नहीं थी। इसलिए दो साल मानसिंह की कैद में रहने के बाद कश्मीर के सुल्तान ने अकबर से रिहा करने की फरियाद लगाई। अकबर ने यूसुफ चक को आजाद तो कर दिया, लेकिन शर्त रख दी कि वो दोबारा कभी कश्मीर नहीं जाएंगे। उस समय सुल्तान यूसुफ को रहने के लिए इसी इलाके में पांच गांव की जमीन दी गई और इसी जमीन पर यूसुफ शाह ने बसाया kashmiri chak, क्योंकि वो अपनी सरजमी से दूर भले ही थे, लेकिन कश्मीर उनके दिल में बसता था। धीरे धीरे यहां Yousuf Shah Chak के रिश्तेदार और साथी आकर बसने लगे और आसपास के इलाकों का नाम उन्हीं के नामों पर रख दिया गया। जब भी अकबर की सेना किसी राज्य में जंग के लिए जाती थी, सेनापति मानसिंह चक को अपने साथ ले जाते थे। करीब पांच सालों तक Yousuf Shah Chak ने अकबर के लिए कई जंग लड़ी। फिर आया साल पंद्रह सौ बानवे, जब हिंदुस्तान के पूर्वी सूबे पर फतेह की कोशिश Yousuf Shah Chak की जान पर भारी पड़ने वाली थी। नालंदा से राजकुमार मिश्र के साथ अमिताभ ओझा, News चौबीस।
अकबर ने सुल्तान Yousuf Shah Chak को धोखे से बंदी बनाया, दो साल तक कैद रखा, फिर भी सुल्तान चक उसकी सेना के लिए जंग में लड़ता रहा और जीतता रहा। पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में जगन्नाथपुरी में एक भयंकर जंग हुई, जिसमें अकबर के बंगाल प्रांत के सेनापति मानसिंह के साथ कश्मीर के सुल्तान ने भी जान की बाजी लगा दी। लेकिन इस जंग का अंजाम क्या हुआ, ये जानने के लिए ये रिपोर्ट देखिए।
बिहार की राजधानी पटना से लगभग अस्सी किलोमीटर दूर बिहार शरीफ, जो nalanda जिले में आता है, वहां से लगभग बीस किलोमीटर की दूरी पर इस्लामपुर। इसी इस्लामपुर के पास है वेशवक यानी kashmiri chak. kashmiri chak में एक जमाने में कश्मीर से आए सिर्फ मुसलमान रहते थे। इस गांव से कश्मीरियों का आज भी जुड़ाव है। जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर में कश्मीर के तत्कालीन मुख्यमंत्री sheikh abdullah यहां चादरपोशी को आए थे और गांव के मुहाने पर sheikh abdullah नाम का बोर्ड आज भी लगा है। इसी kashmiri chak में Yousuf Shah Chak की कब्र है, जो कश्मीर के बिहार कनेक्शन का मुख्य सूत्र है।
कहा जाता है कि उन्नीस सौ सतहत्तर में sheikh abdullah जो कश्मीर के राजा हुए थे वो यहाँ पे आए थे और उन्होंने आकर यहाँ पर चादरपोशी की थी और उसके बाद से अब्दुल्ला परिवार के कई सदस्य समय समय पर यहाँ आते रहे हैं। और आज भी इस इलाके में यूसुफ खान शाह सुल्तान से जुड़ी यादों को सहेज कर रखने की कोशिश हो रही है, लेकिन आज भी ये खुले आसमान के नीचे हैं और धीरे धीरे सारे इतिहास में यह ज़मींदोज होते जा रहे हैं, क्योंकि धीरे धीरे अब ये सारे जो सबूत जो यहाँ थे यूसुफ खान से जुड़े जो ऐतिहासिक तथ्य थे वो अब ज़मींदोज होते जा रहे हैं।
अकबर ने धोखे से कश्मीर के सुल्तान Yousuf Shah Chak को गिरफ्तार कर बंदी बना लिया और आजाद करने की शर्त पर उनके कश्मीर जाने पर रोक लगा दी। लेकिन अकबर जानता था कि सुल्तान यूसुफ एक ईमान पसंद इंसान है, इसलिए अकबर ने उन्हें सम्मान देते हुए बिहार के इस इलाके में जमीन दे दी और यहीं से कश्मीर के बिहारी सुल्तान की दास्तान शुरू हुई। दिल में कश्मीर की यादें लिए सुल्तान यूसुफ ने बिहार को अपना घर बना लिया। तब का बिहार बंगाल रियासत में आता था। अब धीरे धीरे सुल्तान अकबर के सेनापति मानसिंह के खास योद्धा बन चुके थे। लेकिन उड़ीसा के जगन्नाथपुरी में हुई एक भयंकर जंग में सुल्तान Yousuf Shah Chak की मौत हो गई। इसके बाद उनकी अंतिम इच्छा के मुताबिक उन्हें अपने kashmiri chak में लाकर दफना दिया गया।
कश्मीर के अंतिम सुल्तान Yousuf Shah Chak की मौत उड़ीसा में पंद्रह सौ बिरानवे में हुई थी, लेकिन उनकी इच्छा के मुताबिक उनके शव को दफनाया गया था बिहार के इस kashmiri chak के बिस्वक गांव में। यह जो मज़ार आप देख रहे हैं यह कश्मीर के अंतिम सुल्तान Yousuf Shah Chak का ही है, जबकि उनके बगल में जो मज़ार है वह उनकी बेगम habba khatoon का है, जो उस दौर की मशहूर कवयित्री थी और उनकी अलग शान शौकत थी, लेकिन उनकी इच्छा के मुताबिक उनके शव को यहीं दफनाया गया था। यह विश्वापुर गांव है और यहाँ पर यह मकबरा वर्षों से, यहाँ पे करीब चार सौ पुराना इतिहास, चार सौ वर्षों का पुराना का इतिहास अपने आप में दफन किए हुए है।
बहुत सारे लोगों का मानना है कि निर्वासित जीवन में जी रहे Yousuf Shah Chak के पास उनकी पत्नी habba khatoon बेशवक आई थी और उनकी कब्र भी यूसुफ शाह की कब्र के पास है। साथ ही उनके बेटे की कब्र भी है और आसपास कश्मीर से आए उनके कई रिश्ते नातेदार भी आराम फरमा रहे हैं।
चूँकि ये कश्मीर का शासक था और चक वंश से था, chak dynasty से, इसलिए इसके रहने की जगह kashmiri chak कहलाई, जहाँ इसकी एक तारीखी मस्जिद भी थी। इसी तरह लगभग पाँच साल इसने यहाँ पर अपने गुजारे हैं। अकबर की सेना के लिए लड़ते हुए इसकी मौत जो हुई थी ना पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में उड़ीसा के जगन्नाथपुरी में हुई थी, जिसके शव को इसके बहुत ही करीबी सहयोगी मीरान सैयद शाहबुल माली नामी व्यक्ति ने यहाँ बिस्वक ला के दफन किया गया।
तो ये जो है ना, ये वो ये वही कब्र है।
इसी कब्र के पास वो मस्जिद भी है जहां कभी कश्मीर के सुल्तान नमाज पढ़ा करते थे। हालांकि अब इसका स्वरूप बदल चुका है। पास ही वो मिट्टी का किला भी मौजूद है जिसमें अकबर के सेनापति मानसिंह ने जेल बनाकर सुल्तान यूसुफ को दो सालों से ज्यादा तक कैद रखा था। एक ऐसा सुल्तान जो कश्मीर का राजा था, लेकिन वक्त ने ऐसी बिसात बिछाई कि वो बंदी बन गया और फिर जिसने उन्हें बंदी बनाया उसी के लड़ते हुए मारा गया। लेकिन इस बीच अपने निर्वासित जीवन में Yousuf Shah Chak ने बिहार के इस इलाके को कश्मीर बना डाला। यहाँ के जर्रे जर्रे में कश्मीर के केसर की खुशबू है। यहाँ के कोने कोने में कश्मीरियत का अपनापन और सादगी है। कश्मीर का ये सुल्तान तो पूरी तरह से बिहारी हो गया था, लेकिन आज बिहार ने अपने अंदर बसे इस मिनी कश्मीर को भुलासा दिया है। नालंदा से राजकुमार मिश्रा के साथ अमिताभ ओझा, News Twenty Four.